नमस्कार दोस्तो में रूपेश कुमार और आप देख रहे हमारा इलेक्ट्रिकल चैनल बूल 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 दोस्तो आज का वीडियो में हम बात करने वाले हैं ESP रैपवर का प्रोब्लेम्स के बारे में ESP रैपवर में क्या-क्या सब प्रोब्लेम्स आते हैं और फिर उसके हिसाब से ESP का प्रोब्लेम्स के से अफेक्ट होता है उसके बारे मैं आपको डिटल में समझाओंगा तो चलिए दोस्तो शुरू करते हैं आज का वीडियो लेकिन वीडियो सुरू करने से पहले अगर आपने हमारा चैनल को सब्सक्राइब नहीं किये हैं तो हमारा चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और साथ-साथ बेल आइकोन को प्रेस कीजिए ताकि आगे जितना सारा वीडियो में लाओं वो वीडियो आप तक आसाने से पहुंच सके दोस्तो तो जितना सारा आस पाटिकल रहता है आस पाटिकल कॉलेक्टिंग प्लेट के ओपर चिपक जाता है तो ESP का काम होता है आस पाटिकल को कलेट करना लेकिन साथी चाथ उसको भी रिमूब करना पड़ता है दोस्तो तो collecting plate से आस particle को remove करने के लिए हम लोग र्यापपर का इस्तवाल करते हैं र्यापपर एक motor रहता है दोस्तों और उसी motor को हम लोग power supply देते हैं उसी र्यापपर motor gearbox के थुरू एक लंबा shaft रहता है ये सी field के अंदर उसी shaft में बहुत सारा hammer लगे होते हैं जब भी ये motor गुमता है और साथी साथ उसके साथ लगने वाला जितना सारा hammer है, hammer भी गुमने लगता है वो hammer जाके collecting plate को अपर hammering करता है और फिर collecting plate में जितना सारा आस particle लगे होते हैं वो remove होता है नीचे गिर जाता है फिर हमार जो dust hopper रहता है dust hopper के throw फिर बोड discharge हो जाता है तो ये होता है मोटा मोटी ESP and wrapper का काम अगर wrapping सही तरिके से नहीं हो रहा है तो क्या क्या सब region हो सकता है क्यों wrapping सही तरिके से नहीं होगा एक होता है दोस्तो अगर अंदर का ass build up हो जाए तो उसकी बज़े से भी सही तरिके से wrapping नहीं होगा second issue होता है दोस्तो poor design design अगर गड़वाट रहा होगा तो भी wrapper सही तरिके से काम नहीं करेगा और wrapper mis-adjusted या mis-alignment हो जाए माल लिजे wrapper motor और gear box separate हो जाए तो आपका wrapper motor तो गुम रहा होगा लेकिन gear box नहीं गुमेगा और उसके हिसाब से अंदर का जतना सारा hammer है hammer नहीं गुमेगा तो इसलिए दोस्तो अगर wrapper सही तरिके से function नहीं करेगा तो हमारा ESP का performance भी reduce होगा उसका efficiency reduce होगा तो इसलिए हमको क्या करना चाहिए तो इसलिए दोस्तो ESP के wrapper बहुत ही important part हो जाता ESP का अगर wrapping mechanism सही तरिके से काम नहीं करेगा आपका dust particle रिबूम नहीं होगा और ESP का performance के उपर affect आएगा ESP का efficiency low हो जाएगा reduce हो जाएगा जितना आपका dust particle collect करना चाहिए same उसी amount में dust particle collect नहीं कर पाएगा ars particle को collect नहीं कर पाएगा और chances रहता है कि field short circuit में trip हो जाएगा ज़्यादा तर यही problem आता है दोस्तों कि wrapper अगर खराब हो जाए सही तरिके से हामरी नहीं हो तो उसकी बज़े से आस जो build up होके रहता है collecting plate के उपर उपर तो remove नहीं होगा उसकी बज़े से field बार बार trip हो जाएगा short circuit में दोस्तों ESP के wrapper motor को तो हम लोग बाहर से देख सकते हैं wrapper motor को देख के wrapper motor चल रहा है कि नहीं वो भी हम चेक कर सकते हैं उसका direction सही है कि नहीं उसको हम चेक कर सकते हैं लेकिन उसका जो अंदुर नीशा रहता है जो ESP chamber के अंदर रहता है उसका जितना सारा hammer रहता है shaft रहता है उसको हम नहीं देख सकते हैं बाहर से कितना dust collect हो रहा है और कितना dust environment में चला जा रहा है उसको हम measuring instrument के थ्रोव हम उसे reading ले सकते हैं तो उसके हिसाब से हम लोग र्यापूर को भी adjust कर सकता है माली ज़्यादा dust अगर बाहर जा रहा है उसका मतलब है कि ESP dust particle को collect नहीं कर रहा है उसका एक रिजिन हो सकता है हमारा wrapping mechanism सही तरीके से काम नहीं कर रहा है hammering अगर सही तरीके से नहीं होगा तो हमारा dust particle remove नहीं होगा dust particle अगर collecting plate से remove नहीं होगा तो जितना सारा input material आएगा ESP chamber में और जितना सारा आस particle आएगा वो तो collecting plate को पर collect नहीं होगा वो सिधा चिमनी के थुरू air में चला जाएगा environment में चला जाएगा तो आपको वहाँ पे dust measuring instrument लगाना है और preventive measures हमको क्या लेना है preventive measures है नहीं आप जो preventive maintenance करते हैं लिकिन ESP का आप लोग तो ज़्यादा तर preventive maintenance नहीं कर रहे होंगे क्योंकि ESP field तो हमेशा चलता रहता है तो आपको running condition में ESP का राफपर को देखना है बीच बीच में आपको ESP का performance को देखना है physical inspection करना है और राफपर का भी physical inspection करना है physical inspection में आप लोग देख सकते हैं कि राफपर और उसके साथ जो gearbox लगा हुआ है gearbox का oil सही है की नहीं gearbox का soft movement कर रहा है की नहीं यह सब आप physical देखके पता कर सकते हैं तो यह हो गया दोस्तों अगर आमरा ESP का रापपर सही तरीके से function नहीं कर रहा है तो उसको हम कैसे check करेंगे उसकी बज़े से सब क्या क्या problems आते हैं उसको हम कैसे ठीक करेंगे और एक problem आता है दोस्तों too intense wrapping अगर रापपर ज्यादा wrapping कर रहा है बहुत ज्यादा wrapping कर रहा है तो उसका रिजिन क्या हो सकता है क्यों ज्यादा wrapping करेंगा नमबर वान हो सकता है पूर डिजाइन उसका डिजाइन में कुछ गड़बड है नहीं तो wrappers mis-adjusted सही तरीके से उसका alignment नहीं हुआ है adjust नहीं हुआ है इसरा वाला है दोस्तों improper wrapping force तो ये तीन रिजिन हो सकता है तीन कारण हो सकता है बहुत ज्यादा wrapping होने का तो बहुत ज्यादा wrapping होगा तो क्या होगा बहुत ज्यादा wrapping होगा तो हमारा ESP का efficiency भी reduce होगा दोस्तों और हम उसे कैसे ठीक करेंगे सेम उसी तरीके से हमको एक optical dust measuring instrument लगाना है जो की हमको पता सके जिससे हमें पता चलेगा कि अक्चुली कितना dust collect हो रहा है और कितना dust environment में जा रहा है तो उसके हिसाब से हम लोग wrapper का mechanism को set करेंगे यानि wrapper कितना time चलेगा और कितना time बंद रहेगा हमेंसा आमको नहीं चाहिए wrapping mechanism हमेंसा गुमता रहा है ये भी नहीं चाहिए दोस्तो जितना dust collect हो रहा है उसके हिसाब से wrapping होना चाहिए और अगर ज्यादा dust नहीं आ रहा है कम dust collect हो रहा है तो आमको wrapping भी उसके हिसाब से कम होना चाहिए तो यह हो गया दोस्तो आमारा corrective action और फिर preventive measures preventive measures क्या लेना है दोस्तो frequently हमको check करना पड़ेगा उसका physical inspection करना पड़ेगा उसका operation को check करना पड़ेगा और अगर vibrator लगा हुआ है तो vibrator को भी हमको देखना पड़ेगा दोस्तो तो दोस्तो वीडियो को अंतक देखने के लिए आपका बहुत-बहुत सुक्रिया बहुत-बहुत धन्यवाद देखते रहिए बोल-बूल-बूल